पूरा परिवार अभी-अभी शहर पहुँचा था। सड़क किनारे खड़ा था। ए गुड्डू, पता देख ज़रा, इस बस अड्डे से कितनी दूरी है रोशन का बंगला? रधिया पल्लू से पसीना पोंछा। अच्छा भौजाई, लड्डू का डब्बा थामो। गुड्डू बोला। ए जी, रोशन ने न चिट्ठी का जवाब दिया न फ़ोन कॉल का। लॉकडाउन में ब्याह हुआ था, मिले भी नहीं उसकी दुल्हन से। अब पूरे परिवार को देखकर नाराज़ तो न हो जावेगी। तो क्या हुआ रधिया, अफ़सर है, टैम न मिलता होगा। चिंता न कर, खुश होंगे हमें देखकर। दीना बोला। उसकी लुगाई शहर की है, पता नहीं कैसी होगी। गोद में बेटी लिए रमेश बोला। दो रिक्शा भरकर बंगले के सामने पहुँच गई। घंटी बजाई तो दरबान बाहर आया। भाई जी, रोशन से कहो उसका परिवार आया है मिलने। भौजाई बोली। कौन है भीमसिंह? जींस टी-शर्ट पहने एक सुंदर युवती बाहर आई। मैया री, छोटी भौजाई कितनी सुंदर है। फ़ोटो में देखी थी। मोहिनी बिटिया, हम रोशन का परिवार परिवार है, गाँव से मिलने आए हैं। अच्छा, खबर भी नहीं की। रोशन तो दो दिन के लिए बाहर गए हैं। सबके चेहरे बुझ गए। अंदर आइए। रामदीन, पहले चाय नाश्ता का इंतज़ाम करो। हम कुल पाँच दिन रुकेंगे बिटिया, रोशन को मिलकर लौट जाएँगे। रधिया का स्वर लड़खड़ाया। आप बैठिए, मैं ज़रा फ़ोन कर लूँ। मैंने कहा था न, शहरी है, उसे न भाया हमारा यहाँ आना। रमेश बोला। हेलो दिव्या, नहीं आ पाऊँगी पार्टी में। रोशन का परिवार गाँव से आया है। पूरे हफ़्ते उनके साथ रहूँगी। गाँव तो जा नहीं सकी, यहीं उनका प्यार ले लूँ। फ़ोन बंद करके दुपट्टा ओढ़कर मोहिनी ने रधिया और दीना के पाँव छू लिए। रधिया ने उसे गले लगा लिया। तुम मोहिनी नहीं, मनमोहिनी हो। शहरी बहू भी अच्छी होती है। मन ही मन सोचकर रधिया ने उसकी बलाएँ ले लीं।